दोस्तों, अगर आप अपने नंबर को incoming बंद दिखाना चाहते हैं, आपका फ़ोन चालू रहे, लेकिन जब भी आपके पास koi call kare, आपका नंबर उसे incoming band dikhaye, यानी कि आपके नंबर पर रिचार्ज खत्म हो चुका है, कुछ इस प्रकार का सामने वाले बंदे के फ़ोन में दिखाए। अगर आप भी अपने मोबाइल में ये सेटिंग करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने नंबर पर incoming बंद दिखा सकते हैं। आपके नंबर पर रिचार्ज रहेगा, लेकिन फिर भी अगर कोई आपके नंबर पर call करता है तो आपका नंबर उसे incoming band दिखाएगा। तो इसे कैसे करना होगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ध्यान से इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप करेंगे तो हो सकता है ये आपको सेटिंग बिल्कुल भी समझ में न आए। तो अगर आप अपने नंबर को incoming बंद दिखाना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कभी कभी दोस्तों क्या होता है, कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसमें आपकी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड या फिर आपको कोई दोस्त बार बार call करके परेशान कर रहा है और आप उसे दिखाना चाहते हैं कि यार मेरे फोन में अभी रिचार्ज खत्म है, आप अपने नंबर पर incoming बंद दिखा सकते हैं, किसी को भी ये मालूम नहीं चलेगा कि आपने ये कैसे किया। तो अब आपको अपने नंबर पर incoming बंद दिखाने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों अब आपको एक डायल पैड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप डायल पैड पर आएंगे, अब दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा ऐसे इधर स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर आपको ऊपर में दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक एडिट एंड दूसरा थ्री डॉट। हो सकता है आपके मोबाइल में यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिले, तो आपको यहाँ सेटिंग पर क्लिक करना है। अगर आपके मोबाइल में थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो आप थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको कॉल सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे आप कॉल सेटिंग पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको नीचे में एक कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप कॉल फॉरवर्डिंग को ओपन करेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों अभी ये रीडिंग हो रहा है, कुछ सेकंड का ये टाइम लेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कौन सी सेटिंग कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रीडिंग सक्सेसफुल हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, always forward, forward when busy, forward when unanswered, when unreachable. अब यहाँ पर जो आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ऑन करना है ऑलवेज फॉरवर्ड, आपको इसे ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसे ओपन करेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऐसा नंबर भरना होगा जिस नंबर पर अभी incoming बंद हो, जो नंबर इस समय बंद हो चुका हो, जिस पर रिचार्ज खत्म हो गया हो। आप उस पर ट्राई कर लीजिए एक बार कि हाँ इस पर रिचार्ज खत्म हुआ या नहीं, incoming इसमें बंद है या नहीं, तो वही आपको नंबर यहाँ पर भरना हो। आपके घर में आपका दोस्त का या फिर आपका पुराना कोई नंबर हो, आप उसको भी डाल सकते हैं जिस पर incoming बंद हो, जिस पर रिचार्ज खत्म हो चुका है। आपके पास भी ऐसा नंबर जरूर होगा, वो नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर वो नंबर आप डाल देंगे, अब यहाँ पर आपको टर्न ऑन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको टर्न ऑन पर क्लिक करना है। जैसे आप टर्न ऑन पर क्लिक करेंगे, अभी ये अपडेट हो रहा है, कुछ ही सेकंड में ये अपडेट सक्सेसफुल हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर फाइनली देख सकते हैं मेरे मोबाइल में ये सेटिंग ऑन हो चुकी है। अब कोई भी अगर मेरे नंबर पर कॉल करेगा तो मेरा नंबर उसके मोबाइल में इनकमिंग बंद दिखाएगा, यानी कि ये बताएगा incoming call is not available on this number. आपने जिस नंबर पर कॉल किया है उसके नंबर पर इनकमिंग सुविधा अस्थायी रूप से बंद है, कुछ इस प्रकार का बताएगा। लेकिन अभी मेरे नंबर पर ऐसा कुछ नहीं है, मेरे मोबाइल में रिचार्ज भी है, लेकिन आप अपने दोस्तों के साथ ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप अपने मोबाइल में इंटरनेट, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सब कुछ चलाएंगे, आपका नेट चलेगा, लेकिन कोई कॉल नहीं कर पाएगा। अब दोस्तों आपको इसे मान लीजिए इस सेटिंग को बंद करना है, जैसे आपका फोन पहले था वैसे करना है, तो आपको इस सेटिंग को बंद करने के लिए फिर से आपको जैसे मैंने बताया है यहाँ आपको कॉल सेटिंग पर आना है, उसके बाद यहाँ आपको कॉल फॉरवर्डिंग पर आना है, उसके बाद यहाँ पर ये अभी रीडिंग होगा, उसके बाद जैसे मैंने इसे चालू किया है सेम टू सेम आपको वैसे बंद करना है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये रीडिंग सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको ऑलवेज फॉरवर्ड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फॉरवर्डिंग ऑल कॉल टू इस नंबर, यानी कि जो भी आपको कोई कॉल करेगा इस नंबर पर सभी की कॉल फॉरवर्ड कर दी जाएगी। अब यहाँ पर आपको इसे बंद करने के लिए इस नंबर को यहाँ से डिलीट करना होगा, उसके बाद यहाँ पर आपको टर्न ऑफ पर क्लिक करना है। जैसे आप टर्न ऑफ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं ये अभी अपडेट हो रहा है। जैसे ये अपडेट हो जाएगा उसके बाद आपका फोन फिर से जैसे था वैसा हो जाएगा। अब आपके नंबर पर सभी का कॉल आना स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।